हेलो जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel shubham e classes 2.0 में। जैसा आप सभी को पता है, बीएसएफ ट्रेड्समैन का एग्जाम आने वाला है। 28 अगस्त 2023 को बीएसएफ ट्रेड्समैन का एग्जाम है और इसके जो फिजिकल थे वो आपको पता है पहले समाप्त हो चुके हैं, अब रिटर्न बचा है सिर्फ। और आज की क्लास में हम जीके और जीएस के top 50 very very important question discuss करने वाले हैं। ये वो प्रश्न हैं जो कि हर परीक्षा में बार बार रिपीट होते हैं और विभिन्न परीक्षाओं में बार बार पूछे जा चुके हैं। सीआरपीएफ, बीएसएफ, आईटीबीपी, इसके अलावा जितने भी आर्मी के एग्जाम है ये सभी क्वेश्चन वहां पे रिपीटेड हैं। मैं उम्मीद करूंगा आज सेशन आप सभी को हेल्पफुल लगेगा। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा, प्रश्नों की जो संख्या है वो टोटल 50 रहने वाली है और टारगेट मैं आज आप सभी को दूंगा 35 क्वेश्चन राइट करने का, मिनिमम इतने क्वेश्चन राइट करने हैं। और अगर आप हमारे पुराने स्टूडेंट हैं, मेरे साथ shubham e classes यानी कि आर्मी वाले चैनल पे पढ़ते हैं, तो फिर तो ये आपका जो टारगेट है ये यहाँ पर टारगेट 45 क्वेश्चन राइट करने का हो जाएगा। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर, रक्त में कौन सी धातु पाई जाती है? जल्दी से इसका आंसर करिएगा। आंसर के लिए देखिए ज्यादा समय नहीं मिलेगा, है ना, और लास्ट में सभी का स्कोर कमेंट बॉक्स में चाहिए ही चाहिए। ठीक है जी, जल्दी आंसर करिए। देखिए, अगर आपने ऑप्शन डी को आंसर दिया है, लोहा, आपका आंसर करेक्ट है। सबसे पहली चीज, रक्त जो है, रक्त में क्या पाया जाता है? आपसे क्वेश्चन आएगा, रक्त का लाल रंग किसके कारण होता है? तो रक्त का लाल रंग क्या होता है? हीमोग्लोबिन के कारण होता है। ठीक है, अब हीमोग्लोबिन के कारण क्यों होता है? क्योंकि हीमोग्लोबिन में आयरन की मात्रा पाई जाती है, इसी कारण आपसे पूछा गया है रक्त में कौन सी धातु पाई जाती है, तो लोहा पाया जाता है। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड, दालें डैश का अच्छा स्रोत होती हैं। आंसर करिए, कार्बोहाइड्रेट्स, वसा, प्रोटीन या फिर विटामिन। जल्दी से आंसर करिएगा, क्या आंसर करेंगे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, करिए आंसर। देखिए, दालें जो हैं ये प्रोटीन का अच्छा स्रोत होती हैं, हम ऑप्शन सी पर चले जाएंगे। फटाफट से आपको आंसर करना है, क्वेश्चन देखते ही आपका आंसर आ जाना चाहिए। ठीक है, ये क्लास हमारी प्रीमेड है, लाइव नहीं है। अगर आप सही बोलेंगे तो लाइव क्लास भी चला देंगे हम अपनी। ठीक है, और ये क्लास मेरा, मैं सोच रहा हूं कि जब तक आपका एग्जाम नहीं होता 28 तक, तब तक ये क्लास कंटिन्यू रखी जाए। ठीक है, एक बार कमेंट जरूर करिएगा कि इस क्लास को हम कंटिन्यू रखें। कल हम सोच रहे हैं हिंदी की क्लास करवाने के लिए, हिंदी का प्रैक्टिस सेट आपके सीआरपीएफ ट्रेड्समैन में हिंदी आएगी, है ना, कमेंट करके जरूर बताइएगा। टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? जल्दी आंसर करिए। तैयारी जांचनी है आपको, आपकी तैयारी कितनी है इस समय, आपका लेवल क्या चल रहा है तैयारी का। ठीक है, यहाँ पे जितने क्वेश्चन राइट करेंगे एग्जाम में यकीन मानिएगा इससे ज्यादा ही क्वेश्चन आपके सही होने वाले हैं। देखिए टेलीफोन का आविष्कार किसने किया है? तो यह किया है ग्राहम बेल ने। हम ऑप्शन सी पर चले जाएंगे। ध्यान रखिएगा, मार्टिन कूपर अगर आ जाए एग्जाम में, मोबाइल का आविष्कार किया है, mobile phone, telephone, Graham Bell, Martin Cooper, mobile phone. J L Baird ने टेलीविजन का आविष्कार किया है, टेलीविजन। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, दूध की शुद्धता मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? क्या आंसर करेंगे? ऑप्शन आपके सामने है, हाइड्रोमीटर, लैक्टोमीटर, हाइग्रोमीटर या फिर स्पेक्ट्रोमीटर। जल्दी से आंसर करिएगा फटाफट से, क्या आंसर देंगे? ये आपकी रिवीजन हो रही है, प्रैक्टिस हो रही है, ठीक है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, जल्दी आंसर करिए, आंसर मैच करिए। दूध की शुद्धता क्या आप सभी ऑप्शन बी को दे रहे हैं? लैक्टोमीटर आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो ये हाइड्रो और हाइग्रो में अंतर समझ लो, एग्जाम में नंबर कट जाएंगे वरना। हाइड्रोमीटर से जल का घनत्व मापा जाता है, डेंसिटी ऑफ वाटर, और हाइग्रोमीटर से आर्द्रता मापी जाती है, ह्यूमिडिटी। फाइव नंबर, मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? क्या आंसर देंगे इसका भाई? तंत्रिका कोशिका, लीवर, अग्नाशय, माइकोप्लाज्मा। देखो लीवर आंसर मत कर देना, मैं पहले बता रहा हूं। लीवर क्या है? कोशिका नहीं है, पहली चीज। लीवर क्या है? सबसे बड़ी ग्रंथि है, ग्लैंड है, ठीक है। हमसे कोशिका बोला है, सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका कोशिका हो जाएगी। सबसे छोटी कौन सी है? माइकोप्लाज्मा जो है यह सबसे छोटी कोशिका है, इसका भी आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिएगा सिक्स नंबर, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन अवेलेबल है भाई, आंसर दे दो एक बार। आठ अप्रैल, ग्यारह मई, ग्यारह जुलाई, पांच जून। जल्दी आंसर करिए। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस ग्यारह मई को मनाते हैं, ऑप्शन बी। इसके साथ साथ ग्यारह जुलाई क्या है? विश्व जनसंख्या दिवस, विश्व जनसंख्या दिवस। पांच जुलाई को राष्ट्रीय पर्यावरण संरक्षण दिवस। आगे देखिए, अमृतसर शहर की स्थापना किसने की थी? सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, आंसर करिएगा। देखिए मैं ज्यादा समय नहीं दे रहा हूं क्योंकि क्लास हमारी रिकॉर्डेड है, प्रीमियर चल रही है। आप बोलेंगे तो आपके एग्जाम तक अभी भी आपके पास बारह दिन है, हम लाइव क्लास कर देंगे। दिन में दो बार भी लाइव क्लास कर सकते हैं जैसे आपके कमेंट आएंगे, ठीक है ना। और दूसरी चीज, कल हिंदी की क्लास सोच रहे हैं करने के लिए, एक बार कमेंट कर दीजिएगा। और ये प्रैक्टिस हो रही है, कितने क्वेश्चन राइट हो रहे हैं पचास में से, ये भी कमेंट करना है।
अमृतसर शहर की स्थापना गुरु रामदास ने की है, हम ऑप्शन बी को टिक करेंगे। ठीक है, अब देखिए गुरु गोविंद सिंह सिखों के दसवें गुरु थे और अंतिम गुरु भी थे, यह ध्यान रखिएगा। अंतिम गुरु गोविंद सिंह जी, खालसा पंथ की स्थापना की है इन्होंने। गुरु नानक देव जी सिखों के पहले गुरु। ठीक है, आगे बढ़िए। इंडिया गेट कहाँ स्थित है? स्टैटिक जीके का पार्ट है ये, स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है, super duper important. Mumbai, Delhi, Chennai, Kolkata, दे दो आंसर, क्या आंसर करोगे? ठीक है, कट नहीं रहा है, सभी को साफ दिख रहा होगा। देखिए इंडिया गेट, और एक और है क्या, Gateway of India, Gateway of India. India Gate आपका दिल्ली में है, हम ऑप्शन बी को टिक कर देंगे। और गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में है, ये ध्यान रखिएगा भाई। आगे बढ़ते हैं नौ नंबर, पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है? करो। In which direction does the earth rotate on its axis? क्या आंसर देंगे? देखो सूरज पूरब से पश्चिम निकलता है, पूरब से पश्चिम मत करना, पृथ्वी अपनी धुरी पर पश्चिम से पूरब घूमती है, ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं, स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह किसने कहा था? देखिएगा, प्रमुख वचन और नारे, प्रमुख वचन व नारे। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्टैटिक जीके का, इसको प्लीज कवर करके ही जाइएगा। स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह बाल गंगाधर तिलक के द्वारा कहा गया था, ऑप्शन बी हम राइट करेंगे। देवनागरी किस भाषा की लिपि है? लो जी, ये तो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। देवनागरी किस भाषा की लिपि है? आंसर दे दो भाई साहब, जल्दी से आंसर करिए। देखो देवनागरी हिंदी भाषा की लिपि है, ऑप्शन सी करेक्ट है। पंजाबी भाषा की लिपि क्या है? गुरुमुखी है, ये भी ध्यान रख लीजिएगा। उर्दू भाषा की लिपि क्या है? खरोष्ठी है। आगे देखिए, ओलंपिक ध्वज में कितने गोले होते हैं, कितने सर्कल होते हैं, या यूं कहें कितने रिंग्स होते हैं? ओलंपिक ध्वज में कितने रिंग्स होते हैं? अच्छा प्रश्न है, जल्दी आंसर करिए प्लीज। ओलंपिक ध्वज में टोटल पांच गोले होते हैं, क्या ऑप्शन डी पे जा रहे हो? हम ऑप्शन डी को ही राइट करेंगे।
क्वेश्चन नंबर तेरह, प्रैक्टिस करते जाइए, टेस्ट लगाते जाइए, लास्ट में तो सभी का स्कोर कमेंट बॉक्स में मुझे चाहिए ही चाहिए। बस फटाफट से क्वेश्चन देखिए और टिक करिए। क्वेश्चन नंबर तेरह है, प्रसिद्ध मोती मस्जिद किस नगर में स्थित है? श्रीनगर, आगरा, जयपुर, फतेहपुर सीकरी। प्रसिद्ध मोती मस्जिद कहाँ स्थित है ये बताना है आपको। प्रसिद्ध मोती मस्जिद है आगरा में, ऑप्शन बी। देखो मोती मस्जिद दो जगह है, एक आपकी दिल्ली में भी है, दिल्ली के लाल किले में, ठीक है ना, दिल्ली के लाल किले में भी मोती मस्जिद स्थित है। दिल्ली तो ऑप्शन में है नहीं, तो हम आगरा पे जाएंगे। आगरा में भी मोती मस्जिद है, आगरा के किले में, जिसका निर्माण शाहजहां के द्वारा करवाया गया। निम्नलिखित में से कौन गंगा की सहायक नदियां हैं? दो जी आंसर, सभी को आंसर देना है, अच्छे से आंसर दीजिए। गंगा की सहायक नदियां कौन सी हैं? देखो कोसी नदी, गंडक नदी, यमुना नदी, ये सभी की सभी गंगा की सहायक नदियां हैं। ऑप्शन डी आंसर कर दीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ें, चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन, सबसे पहले मानव द्वारा किस धातु का प्रयोग किया गया था? तांबा, सीसा, जस्ता, लोहा। सबसे पहले मानव द्वारा किस धातु का प्रयोग किया गया था? आंसर करिए, किसका प्रयोग किया गया था सबसे पहले? तो यह किया गया था कॉपर का। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा जी। सोलह नंबर देखो, नालंदा विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? In which state is Nalanda university located? दो आंसर जल्दी से। नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? देखो नालंदा विश्वविद्यालय बिहार में है, प्लस इसकी स्थापना किसने की यह भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसकी स्थापना की थी कुमार गुप्त ने, ये ध्यान रख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, सत्रह नंबर, सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। हमारे ब्रह्मांड में सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो शुक्र है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा जी। आगे बढ़िएगा, अठारह नंबर, गदर पार्टी की स्थापना कब हुई? इंपॉर्टेंट, सभी इंपॉर्टेंट हैं, प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, सेलेक्टेड प्रश्न हैं, आंसर बस करते चले जाइए और लास्ट में सभी का स्कोर तो कमेंट बॉक्स में मुझे चाहिए ही चाहिए। करो भाई आंसर, क्या करेंगे? देखो गदर पार्टी की जो स्थापना है यह हुई थी 1913 में। संस्थापक कौन थे? लाला हरदयाल, और मोहन सिंह भाखना। ठीक है, कहां पे हुई थी? सैन फ्रांसिस्को में। सैन फ्रांसिस्को में इसकी स्थापना हुई थी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19, भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव कब पारित किया गया? भारत छोड़ो आंदोलन, और एक प्रश्न और ऐड कर लो इसके साथ साथ, क्रिप्स मिशन भारत कब आया? क्रिप्स मिशन कब भारत आया था? लो जी, ये दो प्रश्न दिए हैं, आंसर कर दो। देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन 1942, क्रिप्स मिशन भी 1942 में ही भारत आया था। ठीक है, अब प्रश्न क्या बनेगा, भारत छोड़ो आंदोलन या क्रिप्स मिशन किस गवर्नर के शासनकाल में आए थे? ठीक है ना, तो 1942 में गवर्नर जनरल कौन थे? ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है जो बता रहा हूं, लिन लिथगो। ठीक है, इनके शासनकाल में भारत छोड़ो आंदोलन हुआ है और क्रिप्स मिशन भी भारत आया था। मानव रक्त की मात्रा शरीर के भार का कितने प्रतिशत होती है? दीजिए आंसर। मानव रक्त की मात्रा शरीर के भार का कितने प्रतिशत होती है? कितने परसेंट? सेवन परसेंट लगभग। ऑप्शन बी राइट आंसर है जी। कैल्सीफेरॉल किस विटामिन का रासायनिक नाम है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, आंसर करिए सभी। जिनका भी बीएसएफ ट्रेड्समैन का एग्जाम है, क्लास को कंप्लीट लगाइएगा। कमेंट करके ये भी बताएंगे सेशन कैसा लग रहा है आपको। प्रैक्टिस हम धनाधन करवाएंगे डेली 50 प्रश्न की। कल हम सोच रहे हैं कि हिंदी का टेस्ट लगाया जाए या फिर मेरा मन है मैथ के भी प्रीवियस ईयर प्रश्नों को देखा जाए। ये आप कमेंट करेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा, है ना। चलिए आंसर करिए। देखो, calciferol option C correct answer है, विटामिन डी का रासायनिक नाम है। विटामिन बी का क्या है? थायमिन। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? Ascorbic acid, ascorbic acid. Vitamin E का क्या है? टेकोफेरॉल। 22 नंबर, राष्ट्रीय पोषण संस्थान कहां स्थित है? Where is the National Institute of Nutrition located? राष्ट्रीय पोषण संस्थान कहां है? आंसर कर दो सभी। देखो जी, हम राष्ट्रीय पोषण संस्थान की बात करेंगे। यह कहां पे है? हैदराबाद के आंसर दे रहे हैं सभी, हैदराबाद करेक्ट है। 23 नंबर, भारत का प्रमुख तेल शोधन संयंत्र कौन सा है? डिगबोई है। यह किस राज्य में स्थित है बताओ जल्दी से। गुजरात, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, असम। करो आंसर दोस्तों जल्दी से।
आंसर मैच करिए, जो ऑप्शन डी को जा रहे हैं असम, उनका राइट आंसर हो जाएगा। 24 नंबर आपके सामने, सोडियम क्लोराइड किसका रासायनिक नाम है? साधारण नमक, बेकिंग सोडा, वॉशिंग सोडा, संगमरमर। What is the chemical name of sodium chloride? Sodium chloride क्या होता है? NaCl। क्या है ये? नमक का रासायनिक नाम है, ऑप्शन ए। बेकिंग सोडा पता होना चाहिए, NaHCO3, sodium bicarbonate. Washing soda भी पता होना चाहिए, Na2CO3, sodium carbonate. और संगमरमर क्या है? CaCO3, calcium carbonate. ये सभी चीजें इंपॉर्टेंट हैं, इनका ध्यान रख लीजिएगा। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? ये बिल्कुल बेसिक, बिल्कुल बेसिक, 40 प्लस तो मुझे आपको चाहिए ही चाहिए आपसे। इन 50 में से भाई 40 प्लस तो चाहिए ही चाहिए। भारत का नेपोलियन किसे बोलते हैं? समुद्रगुप्त को कहते हैं। ऑप्शन आपका बी राइट है। डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? ये भी बिल्कुल बेसिक है, आंसर करिए। डूरंड कप किस खेल से संबंधित है जी? जल्दी से आंसर कर दो। क्या आंसर करोगे? थोड़ा जल्दी आंसर कर दो। जो भी फुटबॉल पे जा रहे हैं ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखो, जिनका भी एग्जाम है बीएसएफ ट्रेडमैन का, ठीक है, अभी 28 अगस्त को। इसके अलावा आर्मी वाले बच्चे हमें देखते हैं, आर्मी का हमारा चैनल है shubham e classes, ठीक है। इसके अलावा आप किसी भी पैरामिलिट्री की तैयारी करते हैं, सीआईएसएफ, बीएसएफ, आईटीबीपी, ठीक है, या फिर एसएससी जीडी कांस्टेबल। हमारी एक ई बुक है जीके जीएस की, जो कि इन सभी में पूछे गए मिक्स प्रश्न है उसके अंदर। इस ई बुक के लिए आपको क्या करना है, हमारा ये ऐप है छोटा सा shubham e classes, आपके सामने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। ये हमारी ई बुक है, इसके अंदर 2800 प्लस प्रश्न हैं, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, साइंस और स्टैटिक जीके। बस ये वन लाइनर में है, आपको जल्दी याद हो जाएगी। बस ये क्या है, इसके अंदर लैंग्वेज हिंदी है सिर्फ, तो जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं वो इसको परचेज नहीं करेंगे, हिंदी मीडियम वाले इसको परचेज करेंगे। इसका प्राइस मेरे ख्याल से शायद 101 रुपए के आसपास है, बिल्कुल मिनिमम सा प्राइस है, है ना। अगर आपका कोई भी डाउट, कोई भी इशू है, पिचहत्तर छह सौ चौसठ एक सौ एक वाले नंबर पे कॉल कर सकते हैं, बट बहुत जरूरी होगा तभी कॉल करिएगा। 27 नंबर देखिए, अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? क्या आंसर दोगे?
अंतरराष्ट्रीय मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है एक मई को। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है जी। ठीक है, सात अप्रैल क्या है? अंतरराष्ट्रीय स्वास्थ्य दिवस। अट्ठाईस नंबर, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? आंसर कर दो। देखो जो ई बुक है, इस ई बुक को कम से कम आपको दो बार रटना ही रटना है। इसका पीडीएफ डाउनलोड करके ई बुक का प्रिंट भी निकाल सकते हैं, ठीक है ना। अगर आपको एग्जाम क्वालिफाई करना है, जीके जीएस में अच्छा मार्क्स चाहिए, तो उस ई बुक को कम से कम दो से तीन बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिएगा आपका लेवल कितना ज्यादा हो जाएगा। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में है, ऑप्शन डी। आगे बढ़ते हैं उनतीस नंबर, भारत में रेल का आरंभ किस सन में हुआ था? भारत में रेल का आरंभ किस सन में हुआ था? तो ये कब हुआ था? भारत में पहली रेल अठारह सौ तिरपन में चली थी। कहां से कहां तक? मुंबई से ठाणे, मुंबई से ठाणे, ठीक है जी, ध्यान रखिएगा। डलहौजी के समय में, लॉर्ड डलहौजी के समय में चली थी। क्वेश्चन नंबर तीस, क्षेत्रफल के अनुसार भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? आंसर कर दो जल्दी से, जल्दी से एक बार आंसर कर दो। नागालैंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, गोवा, क्या आंसर देंगे? क्षेत्रफल के अनुसार भारत का छोटा राज्य। देखो जी ध्यान से, हम क्या करते हैं, गोवा को टिक कर लेते हैं। क्षेत्रफल के अनुसार तो सबसे छोटा है। अरुणाचल प्रदेश क्या है? इसका जनसंख्या घनत्व सबसे कम है, जनसंख्या घनत्व सबसे कम है, ठीक है, ये ध्यान रख लीजिएगा। सिक्किम क्या है? जनसंख्या में सबसे कम है, जनसंख्या सबसे कम है। देखो जनसंख्या, जनसंख्या घनत्व ये अलग-अलग चीजें हैं। जनसंख्या घनत्व क्या होता है? एक किलोमीटर पर कितने पुरुष रहते हैं उसको बोलते हैं, ठीक है जी। चलिएगा आगे बढ़ते हैं। इकतीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी आग्नेय चट्टान का उदाहरण है? ग्रेनाइट, बलुआ पत्थर, लिग्नाइट, स्लेट। दीजिए आंसर, क्या आंसर करेंगे? सभी आंसर करिए फटाफट, प्रैक्टिस करते जाइएगा। आखिरी के बीस प्रश्न हैं, जल्दी से खत्म करेंगे और लास्ट में सभी का स्कोर भी चाहिए कमेंट बॉक्स में। ग्रेनाइट आंसर देंगे सभी, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, ये आग्नेय चट्टान है। बलुआ पत्थर क्या है? अवसादी चट्टान का एग्जाम्पल है।
आगे देखो बत्तीस नंबर, नेपाल में डैश को सागर माथा भी कहा जाता है। बता दो भाई, इसका आंसर तो कर ही दोगे सभी, सिंपल है, इसका आंसर तो सभी कर दोगे। नेपाल में सागर माथा किसको कहते हैं? किसको कहते हैं? माउंट एवरेस्ट को नेपाल में सागर माथा कहा जाता है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। माउंट एवरेस्ट नेपाल में ही स्थित है। इसकी जो हाइट है माउंट एवरेस्ट की वो 8850 मीटर है, ये ध्यान रख लीजिएगा। फ्रांस की राजधानी का नाम देखो, करंट अफेयर पे ध्यान देना है इस बार आपको, ठीक है ना। करंट अफेयर्स एग्जाम में काफी आता है, ठीक है। आजकल तो ट्रेंड बन गया है, पहले जितने भी पैरामिलिट्री एग्जाम होते थे या फिर जो आर्मी के एग्जाम होते थे डिफेंस वाले, करंट अफेयर इतना नहीं आता था, एक दो क्वेश्चन आते थे बेसिक से। अब करंट अफेयर के ही आपको चार से पांच प्रश्न देखने को मिलते हैं। करंट अफेयर पढ़ के जरूर जाइएगा। फ्रांस की राजधानी पेरिस है, ऑप्शन बी। किसे प्यासी भूमि का देश भी कहा जाता है? Which country is also called the country of thirsty land? प्यासी भूमि का देश किस देश को बोलते हैं? क्या आंसर दोगे? आंसर मैच करो। जो भी ऑप्शन बी को दे रहे हैं ऑस्ट्रेलिया, उनका राइट आंसर हो गया भाई। पैंतीस नंबर आपके सामने है, मेरियाना गर्त किस महासागर में स्थित है? मेरियाना गर्त किस महासागर में स्थित है? करो, ऑप्शन अवेलेबल है, आंसर करो। देखो ये प्रशांत महासागर में है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। प्रशांत महासागर पूरे विश्व का सबसे बड़ा व गहरा महासागर है, सबसे बिग एंड डीप ओशन है। छत्तीस नंबर है, लैंड ऑफ मिडनाइट सन किस देश को कहा जाता है? आंसर दे दो भाई साहब। लैंड ऑफ मिडनाइट सन किसको बोलते हैं? हिंदी में क्या बोलते हैं? अर्धरात्रि के सूर्य का देश, है ना, किसको बोलते हैं बताओगे? नॉर्वे को कहा जाता है जी, ऑप्शन सी आंसर करना है। सैंतीस नंबर, किसे स्वर्णिम पैगोडा का देश कहते हैं? ये आंसर कर दो, ये तो प्रश्न एग्जाम में आया है, सभी प्रश्न तो विभिन्न एग्जाम में आए हैं, ये प्रश्न अभी रिसेंटली सीआरपीएफ ट्रेड्समैन के एग्जाम में आया है, तो आंसर चाहिए। स्वर्णिम पैगोडा का देश म्यांमार को कहा जाता है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है जी। बेल्जियम को क्या कहते हैं? Cockpit of Europe. Cockpit of Europe किसको कहते हैं? बेल्जियम को कहा जाता है।
नील नदी का उद्गम स्थल कहां से होता है? तिब्बत का पठार, विक्टोरिया झील, कोलंबिया झील, मानसरोवर झील। नील नदी का उद्गम स्थल, नील नदी पूरे विश्व की सबसे बड़ी नदी है, ये तो पता है फैक्ट इतना। इसका जो उद्गम स्थल है, इसका जो ओरिजिन है वो विक्टोरिया झील से होता है, तो ऑप्शन बी पे चले जाएंगे। मानसरोवर झील से पता है ना, सिंधु नदी का उद्गम स्थल है, ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थल मानसरोवर झील से ही है। फिलीपींस की राजधानी का नाम क्या है? ये भी simple, important, expected. दमिश्क, Muscat, Macau, Manila. What is the name of the capital of Philippines? देखो अब आंसर मैच करो, जो ऑप्शन डी को जा रहे हैं मनीला, उनका राइट आंसर है। मनीला किस लिए इंपॉर्टेंट है? मनीला में एडीबी का हेडक्वार्टर है, एशियाई विकास बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है, जिसकी स्थापना 1966 में हुई थी। दमिश्क किसकी कैपिटल है? पता होनी चाहिए भाई कैपिटल, सीरिया की कैपिटल है दमिश्क, ठीक है। मस्कट किसकी कैपिटल है? ओमान की कैपिटल है मस्कट। मकाऊ तो मकाऊ की ही कैपिटल है। कौन सी पर्वतमाला उत्तर भारत को दक्षिण से अलग करती है? कर दो आंसर जल्दी से, क्या आंसर दोगे? कौन सी पर्वतमाला उत्तर भारत को दक्षिण भारत से अलग करती है? तो विंध्याचल आंसर देना है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, विंध्याचल पर्वतमाला। आगे देखिए, मार्मा गोवा बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? सिंपल और स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है, आंसर दे दो। मार्मा गोवा बंदरगाह, नाम से ही पता लग रहा है कहां पे है, गोवा में है भाई साहब, ऑप्शन डी। बयालीस नंबर, उकाई परियोजना किस राज्य में स्थित है? गुजरात, तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक। उकाई परियोजना, ठीक है, किस नदी पर है? नदी भी ध्यान रखिएगा, नदी कौन सी है? ताप्ती नदी, ठीक है, Gujarat. Option A correct answer हो जाएगा, मैच कर लो। आगे देखो, आईएमएफ का पूर्ण रूप क्या है? What is the full form of IMF? ठीक है, इसका हेडक्वार्टर कहां है ये भी बता देना, और इसकी स्थापना कब हुई ये भी बता देना।
ठीक है जी, देखो आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ये ऑप्शन ए पर हम चले जाएंगे। ठीक है जी, इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? तो हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है, ये ध्यान रखिएगा। 1944 में इसकी स्थापना हुई थी। 44 नंबर, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को डैश कहा जाता है। बांगर, खादर, दोनों इनमें से कोई नहीं। 44 नंबर क्या आंसर दोगे इस प्रश्न का? इसका आंसर दे दो जल्दी से। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बोलते हैं Bangar, option A correct answer हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं 45 नंबर, भारत में सर्वाधिक जूट का उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? क्या आंसर देंगे भाई? आंसर दे दो। भारत में सर्वाधिक जूट का उत्पादन करने वाला राज्य है पश्चिम बंगाल, ऑप्शन डी। अब क्योंकि ये बांग्लादेश के साथ टच होता है पश्चिम बंगाल, अगर पूछेगा पूरे विश्व में जूट का सर्वाधिक उत्पादन तो बांग्लादेश। ठीक है, आगे देखो 46 नंबर, शहर कानपुर किस नदी के किनारे स्थित है? सतलुज नदी, यमुना नदी, गंगा नदी, कोसी नदी। 46 नंबर प्रश्न है आपके सामने स्क्रीन पर। देखो जी, कानपुर शहर ये गंगा नदी के किनारे बसा है, ऑप्शन सी। सतलुज नदी के किनारे कौन सा शहर है? फिरोजपुर। फिरोजपुर शहर सतलुज नदी पर बसा है। यमुना नदी के किनारे आगरा, दिल्ली और मथुरा ये शहर बसे हुए हैं। ठीक है, कोसी नदी क्या है? इसको बिहार का शोक कहते हैं, मोर ऑफ बिहार, बिहार ऑफ शोक क्या लिख दिया मैंने ये, चलो खैर। 47 इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1921, 1935, 1955, 1982। एक चीज और, ये जो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया है ना, ये बाद में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बन गया है, एसबीआई बन गया है। ठीक है, दोनों ही डिस्कस कर लेते हैं। देखो 1921 में इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी। पहला प्रश्न क्लियर है। दूसरा क्या है? Imperial bank of India SBI के रूप में कब बना? 1 जुलाई 1955, ये ध्यान रखिएगा। 48 नंबर आपके सामने, शक संवत को राष्ट्रीय पंचांग के रूप में कब अपनाया गया था?
अवेलेबल है ऑप्शन, आंसर आप जल्दी से दीजिएगा। चलिए देखो, शक संवत को उन्नीस सौ सत्तावन में राष्ट्रीय पंचांग के रूप में अपनाया गया। शक संवत के बारे में पता होना चाहिए। शक संवत की स्थापना कनिष्क के शासनकाल में हुई है और अठहत्तर ईस्वी में यह भी प्रश्न आता है। आगे चलते हैं उनचास, आज का सेकंड लास्ट। स्वतंत्र भारत के प्रथम खाद्य और कृषि मंत्री कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू, जगजीवन राम, चौधरी चरण सिंह। स्वतंत्र भारत के प्रथम खाद्य और कृषि मंत्री कौन थे? आंसर कर दो जल्दी से। क्या आंसर करेंगे? इसके बाद लास्ट क्वेश्चन बचता है और फिर आपकी छुट्टी है भाई, काम खत्म। जल्दी आंसर करिए। क्या आंसर किया है? देखो, स्वतंत्र भारत के प्रथम खाद्य और कृषि मंत्री डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। भारत के पहले राष्ट्रपति भी थे, ये ध्यान रखिएगा। जवाहरलाल नेहरू भारत के पहले प्रधानमंत्री, ठीक है जी। चलिएगा, आज का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है। संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकार का वर्णन किया गया है? इसका आंसर कर दो। भाग दो, भाग तीन, भाग चार या फिर भाग नौ। किस भाग में मौलिक अधिकार का वर्णन है? देखो, मौलिक भाग दो ध्यान रखिएगा, नागरिकता का वर्णन किया गया है भाग दो में। भाग तीन के अंदर मौलिक अधिकार का वर्णन है, ऑप्शन बी करेक्ट। भाग चार नीति निदेशक सिद्धांत, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत का वर्णन किया गया है भाग चार में, यह ध्यान रखिएगा। और भाग चार ए, ठीक है, भाग चार ए की बात करेंगे तो मौलिक कर्तव्य, फंडामेंटल ड्यूटीज। तो यही थे आपके आज के पूरे पचास प्रश्नों का टेस्ट। जल्दी से बताइएगा इन पचास में से कितने क्वेश्चन राइट किए हैं। कल हम ये क्लास सोच रहे हैं डेली चलाने की, जब तक आपका एग्जाम नहीं होता अट्ठाईस अगस्त तक। उम्मीद करूंगा सेशन पसंद आया होगा। इन पचास में कितने क्वेश्चन राइट किए हैं कमेंट करके बता दीजिए। कल कौन से सब्जेक्ट की क्लास लगाएं, मैथ की या फिर हिंदी की, ये भी एक बार कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है।
बाकी आप हमारी 2800 वाली ई बुक ले सकते हैं प्रैक्टिस करने के लिए। इसके अंदर 2800 क्वेश्चन है, सभी इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर में पूछे गए, ठीक है जी। इसकी पीडीएफ डाउनलोड करके आप प्रिंट निकाल के प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, है ना। एप्लीकेशन डाउनलोड करना है shubham e classes, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यही था आज का सेशन। मैं उम्मीद करूंगा सेशन जरूर पसंद आया होगा। आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। मिलते हैं कल, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।